तो आज हीरो ब्राइन और डेड लॉड एंटिटी 606 को खतम करने के लिए उपर मून पे जाने वाले हैं तो गाइस लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा के एक तरफ तो हम लोग हीरो ब्राइन के भाई जीरो ब्राइन को बचाते बचाते खुदी एक ऐसी जिगापे फर्स चुके थे जहां से वापस लोटना उतना आसान नहीं था और उससे भी ज्यादा दिकत वाली बात तो ये थी के हीरो ब्राइन वहाँ पे ट्रैप हो चुका था उपर से एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स किसी भी टाइम अपने मून वाले वर्ल्ड से बैट के हमारे इस वर्ल्ड को डिस्ट्रोई कर सकता था लेकिन बड़िया बात तो ये थी के इतने में डेड लोड वहाँ पे आ जाता है और कैसे भी करके हम लोगों को वहाँ से निकाल लेता है उसके बाद हम लोग सीधा जाने वाले थे एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स को खतम करने के लिए उसके मून वाले वर्ल्ड में उपर स्पेस पे देखते हैं आज क्या होता है फीरो ब्राइन प्लीज यार थोड़ा संबल के क्योंके ऐसा भी हो सकता है कि इसके पीछे उस दरिंदे एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स के कोई प्लैनिंग होगा इस सामने की साइट आप लोग देख सकते हो कि इतनी ज्यादा लोग है यहाँ पे और ऐसा लगता है कि इसी घर के अंदर ही ईरो ब्राइन के भाई जीरो ब्राइन को इन लोगों ने कैद कर रखा है बढ़ ये काम इतना आसाल नहीं होगा हम लोगों की एक चोड़ी सी गलती जीरो ब्राइन को हमेशा हमेशा के लिए खितम कर सकती है उत्तिरी लेकिन ये सब कैसे होगा हीरो ब्राइन क्योंकि अगर हम लोगों ने यहाँ पे थोड़ी सी भी एक्टिविटी करी तो उन लोगों को शक हो जाएगा गाईस यहाँ पे हीरो ब्राइन ने एक प्लैन तो बनाया और अगर हम लोग उस प्लैन को इंक्लिमेंट करने में सफल हो जाते हैं तो फिर ऐसा समझो जीरो ब्राइन भी हम लोगों के साथ होगा और हम लोग सीधा सीधा उपर जाके मतलब एंटिटी 606 वाले मून वाले वर्ल्ड में जाके उसको भी खतम कर देंगे लेकिन मैं फिर आप लोगों को बता देता हूँ कि इस लडाई में हमारे साथ कुछ भी हो सकता है यार पहले भी हम लोगों ने अपने बहुत सारे अच्छे अच्छे दोस्त खो दिये थे बट इस बार उत्तरी एक मिनिट लगता है सामने की साइट भी कोई सेक्योर्टी टाइप लोग है एक ही रास्ता यहाँ पर हम लोगों को मिला था इस बिल्डिंग या फिर घर के अंदर जाने का वहाँ पर भी सामने एक बंदा है अब हम लोग करें तो क्या करें क्योंकि जीरो ब्राइन की जान गाईस इस टाइम पर बहुत ही बड़े ओके तो यार हीरो ब्राइन ने यहाँ पर एक बहुत ही जबरदस्त वाला प्लैन हम लोगों को दिया लेकिन लेकिन सच में यार गाईस ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगा क्योंकि हम लोगों को एक अलगी तरीके से इसके अंदर घोसना पड़ेगा और देखो यार इसमें अगर जरासा भी उन लोगों को पहले शक हो जाता है ना कि कोई इस बिल्डिंग या फिर इस घर के आस पास है तो पता नहीं वो जीरो ब्राइन के साथ क्या कर देंगे अब आप लोग जानती हैं कि लास्ट एपिसोड में एक बंदे ने हम लोगों को इंफॉमेशन दी थी कि जीरो ब्राइन को मतलब हीरो ब्राइन का जो भाई है ना जीरो ब्राइन लेकिन फिलाल के लिए गाईस हम लोग उस प्लैन के उपर इंपलीमेंट हम लोगों ने करना स्टार्ट कर दिया है जो हीरो ब्राइन ने बनाया था हीरो ब्राइन ने डेड लोड को कहा कि तुम दूसरे रास्ते से चले जाओ जहां पर काफी ज़्यादा लोग थे हम लोगों ने अभी अभी देखे थे और हीरो ब्राइन और मैं जाएंगे इस वाले रास्ते से क्योंके देखो अगर तो यहाँ पे कोई गड़ बढ़ होती है तो कहीं ऐसा ना हो कि वो लोग हीरो ब्राइन के भाई जीरो ब्राइन को दूसरे रास्ते से निकाल के ले जाएं तो इसलिए हीरो ब्राइन ने ये शामपती दिखाई बढ़ हीरो ब्राइन समल की वहाँ पे भाई एक बंदा जो यहाँ पे खड़ा हुआ था हीरो ब्राइन ने उसको टपका दिया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हीरो ब्राइन अराम से गाईस यहाँ आप लोगों को एक और बात भी मैं बताना चाहूंगा काफी लोगों ने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन प्रेस कर देना क्योंकि इस सिरीज के जो आने वाले एपिसोड है बहुत बढ़िया वाले होंगे ओ भाई यहां पे कितनी ज्यादा लोग है और हीरो ब्राइन एक एक करके सबको टपका रहा है भाई सहब अब देखने वाली बात यह है कि हीरो ब्राइन का भाई जीरो ब्राइन वो किस एरिये में यहां पे छुपा हुआ है अगर तो आज हम लोग उसको खोजने में सफल हो जाते हैं फिर ऐसा समझो हम लोगों की भाई साब गैंग जो है न वो पूरी हो जाएगी बट अगर ऐसा नहीं होता तो उसके बाद हम लोगों को सीधा निकलना पड़ेगा एंटिटी 606 के मून वाले वर्ल्ड पे और वहाँ पे आप लोगों को पता है कि हम लोगों के साथ कुछ भी हो सकता है मतलब कुछ भी विकोज यार एंटिटी 606 जो है न वो अपने मून वाले वर्ल्ड में बहुती ज़्यादा ताकतवर बंदा है और उसको मारना वहाँ पे इतना असान भी नहीं होगा बट अगर हम लोगों के पास जीरो ब्राइन, हीरो ब्राइन और डेड लोड आ जाती है तो फिर तो बात ही खतम हो जाती है भाई वहाँ पे सामने की साइट एक बंदा था भी अभी मैंने देखा कहाँ पे गया लगता है हीरो ब्राइन ने इसको भी टपका दिया बट ये हीरो ब्राइन खुद कहाँ पे है हीरो ब्राइन हीरो ब्राइन हीरो ब्राइन हीरो ब्राइन पता नहीं ये विचारा कहा चला गया वो भी बिना बताए गाईस कहीं ऐसा तो नहीं के उसके साथ कोई घटना घट गई हो भाई सहाब हीरो ब्राइन तुम हो कहाँ पे कहीं ऐसा तो नहीं के हीरो ब्राइन ने अपने भाई जीरो ब्राइन को देख लिया हो कहीं पे और उसको बचाने के लिए किसी टर्णल के या फिर बेस के अंदर चला गया हो लेकिन यहीं पे होना चाहिए यार जीरो ब्राइन भी आस पास अब मैं करू तो क्या करूँ ओ माई गॉड गाइस वही हुआ जिसका डर था उन लोगों ने हीरो ब्राइन को आखर कार देख लिया हीरो ब्राइन शम्भल के मैं देखता हूँ इन लोगों को और ये डेड लोड पता ने कहां पे चला गया परे बाबरे हीरो ब्राइन उनको अपनी आइस पावर से भाई साब फ्रीज कर रहा है मैं भी आज बाऊं हीरो ब्राहिन तुम हिम्मत मत हरना तो फाइनली यर गाईस यहां पे जितने भी लोग थे हीरो ब्राहिन ने सब को टपका दिया और बड़िया बात तो यह है कि हीरो ब्राहिन ने अपना आरमर भी पहली बार मतलब पहली बार तो नहीं पहले भी एक बार उसने पहना था बड़ आई थिंक इस टाइम पे हीरो ब्राहिन ना बहुती ज्यादा गुसे में है और सोचने वारी बात तो यह है कि हीरो ब्राहिन क्या तुम्हारे भाई जीरो ब्राहिन का पता चला कुछ और डेड लोड कहां पही है अरे बाप रे बाप ओ शिट अगर ऐसा हुआ तो फिर क्या होगा तो गाईस हीरो ब्राहिन बिचारे का कहना है कि उसे ऐसा लगता है कि मतलब ये जो बेस है ना जिसके अंदर अभी हम लोग गए थे इसके अंदर जीरो ब्राहिन बिल्कुल भी नहीं है हीरो ब्राहिन का ऐसा कहना है कि मैंने चप्पा चप्पा चान मारा लेकिन वो यहां पे नहीं मिला इसका सीधा मतलब ये है कि वो लोग Zero Brine को उपर Moon वाले वर्ल्ड में ले के जाने में कहीं सफल तो नहीं हो गये अब Dead Lord पता नहीं कहां चला गया ओके तो बूर रहा भाई सहाब Dead Lord पता नहीं कहां चला गया था ये कहीं ऐसा तो नहीं कि इसको Zero Brine के बारे में कुछ मालूम हो गया हो ओ भाई Hero Brine और Dead Lord वहाँ पे उपर च्छत पी आखिर क्या कर रहे हैं और Dead Lord ने गाईस Hero Brine को ना एक बुक भी दी है पता नहीं उसके अंदर क्या लिखा हुआ था Hero Brine क्या हुआ Zero Brine का पता चला कुछ ओ भाई साहब वही हुआ जिसका डर था लेकिन जिन और जाहीं टेलिक्स का क्या होगा अब मतलब हम लोगों को उनको भी साथ लेके जाना होगा तो गाईस यार यहाँ पे एक बहुती बड़ी दिक्कत हो चुकी है ना मतलब Zero Brine का कुछ भी पता नहीं चला यहाँ पे और इसका सीधा मतलब है के Entity 606 दरिंदा अपनी प्लैनिंग में सफल हो चुका है वो Hero Brine के भाई Zero Brine को उपर Moon पे मतलब लेके जाने में सफल हो चुका है अल्रेडी अब हम लोगों के पास एक ही Option बचता है के अगर हम लोग कैसे भी करके इसी टाइम सीधा Moon पे पहुँच जाते हैं तो हम लोग Zero Brine को बचा सकते हैं अदरवाइस वो दरिंदा उसके साथ क्या करेगा इसका अंदाचा कोई भी नहीं लगा सकता इसलिए गाईस आप लोगों को तो पता है के अगर हम लोगों को Moon वाले वर्ल्ड में जाना है तो सबसे पहले हमें रॉकिट चाहिए होंगे जिसके उपर बैठ के हम लोग उपर Moon पे जाएंगे और वो इस वर्ल्ड के अंदर मिलना तो इतना आसान नहीं है क्योंके ये वर्ल्ड है माइन क्राफ्ट के एक खतरनाक मोब काल का बट ये वला आरेंचमेंट भी हम लोगों को डेड लॉड करके देगा क्योंके हीरो राइन ने अभी अभी मुझे बताया कि डेड लॉड का एक बंदा मतलब डेड लॉड एक बंदे को जानता है वो रॉकेट का काम करता है basically वो बंदा मतलब अर्मी ओफिसर है तो रॉकेट का उसका काम है तो डेड लॉड अभी सीधा सीधा लेके जाएगा हमें उस बंदे के पास देखते हैं वहाँ पे क्या होता है अगर तो वो बंदा हमें रोकेट दे देता है तो सीधा हम लोग यहां से निकल लेंगे मून की तरफ और उसके बाद उपर क्या होगा कोई सोच भी नहीं सकता एक तरफ एंटिटी 606 होगा लला और ये सब लोग और एंटिटी 303 और दूसरी तरफ डेड लोड हीरो ग्राइन और मैं और क्या पता जाइं टेलेक्स भी हम लोगों के साथ चले लेकिन यार इतना तो मैं आप लोगों को बता देता हूंगा इसके इस टाइम पे भी गेम हम लोगों के हाथ के अंदर है क्योंकि देखो अभी तक हम लोगों ने को भी पकड़ के कैद कर रखा है और होगा लाला के भाई हूला लाला को भी हम लोगों ने कैद कर रख बट एक मिनिट आई थिंक यही वो जगह है जहां पर वो बंदा रहता है और डेड लोड जाने वाला है उसको मिलने के लिए बस यार गाइस कैसे भी करके हम लोगों को व को भी ओके तो यार गाईस हीरो ब्राइन का कहना है कि थोड़ी देर के लिए शांती बना के रखो क्योंकि मेरा माइंड बहुत भी खराब हो चुका है इस टाइम पे मतलब अपने भाई जीरो ब्राइन की हालत को देखके अब इस टाइम पे आप लोग जानती हैं कि जीरो ब् रिंदा बन चुका था और उसकी हाइट भी काफी बढ़ चुकी थी जब वो उसने उसको काटा था जाइंट स्टीव ने जीरो ब्राइन को तो वो जीरो ब्राइन हम लोगों को बिल्कुल भी नहीं पहचान रहा था यहां तक कि वो अपने भाई जीरो ब्राइन को भी नही उसके साथ क्या करेगा हीरो ब्राइन ने मुझे कहा के तुम वही पर बाहर वेट करो मैं डेड लोड के पीछे जाके देख के आता हूँ और गैस मैं अकेला बाहर कैसे रुकूँगा इसलिए मैं भी हीरो ब्राइन को ढूड़ते ढूड़ते उनके पीछे जाऊँगा बट दिक्कत वाली बात तो यह है कि यहाँ पे इतने ज्यादा रास्ते हैं कि मुझे कुद भी पता नहीं चल रहा कि यह हीरो ब्राइन और डेड लोड आखिर कहा पे गए है हीरो ब्राइन डेड लोड हीरो ब्राइन तुम लोग कहां पे चले गए भाई साब ऐसा लगता है यह तु कोई खतानाक जगा है आर्मी वाले भाई साहब ऐसा ही करते हैं कि कोई मतलब वो जो भी अपनी बेस बनाती है ना उसको इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि कोई भी बन्दा उन तक ना पहुँच पाए हीरो प्राइन फाइनली क्या बना रोकेट मिले के नहीं तुम मुझे बाहर क्यों लेके जा रही है और डेड लोड कहां पे है उत्तिरी हीरो प्राइन भी ऐसा बोल रहा है कि मैंने भी बहुत कोशिश करी अंदर जाने की लेकिन मुझे भी वो रास्ता नहीं मिला जहां से डेड लोड उस बन्दे को मिलने गया अब क्या होगा यार गाइस बस एक बर कैसे भी करके कैसे भी करके इस टाइम पे अगर हम लोगों को रोकेट मिल फाइनली डेड लोड यहां पे आ चुका है हीरो ब्राइन हीरो ब्राइन जल्दी से नीचे आ ओ डेड लोड यहां पे आ चुका है और वो बंदा भी है उसके साथ आई थिंक यही वो बंदा है जो आर्मी ओफिसर है और रोकेट का पता मतला भी यह बंदा हम लोगों को रोकेट तयार करके देगा अब ये क्या बोलड़ा है हीरो ब्राइन डेड लोड हीरो ब्राइन को कुछ समझा रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि इसने रोकिट देने से मना कर दिया हो या फिर कोई और दिकत हो भाई तो फिर जीरो ब्राइन का क्या होगा बापरे मैं करूँ तो क्या करूँ गाइस हीरो ब्राइन कुछ तो बताओ यार मुझे भी मैं भी तुम्हारा साथ ही हूँ हीरो ब्राइन उत्तिरी ये तो बहुत लेट हो जाएगा इतना डिले हम कैसे करेंगे फिर तो येर गाइस एक बहुती बड़ी टेंशन हो चुकी है हम लोगों के लिए क्योंकि इस बंदे का कहना है न कि हम लोगों ने रॉकिट बनाना कब के बंद कर दिये मतलब अब हम लोगों का ये काम नहीं है कि हम लोग रॉकिट बनाए मतलब अब हम लोग कुछ और ही बनाते हैं तो यर गाइस हमारी जो उमीदें थी न उपर मून पे जाने की एक तरह से वो खतम होने वाली थी बर्ड मैं आप लोगों को यहाँ पे गुड नियूस देना चाहता हूँ साच में यह हम लोगों के लिए बहुत ही बड़ी गुड नियूस है इस बंदे ने हम लोगों को तसली दी कि अगर तुम लोगों को इतना इंपोर्टेंट काम आते हैं यह रोकिट तो एट लिस्ट पांच दिन का टाइम तुम लोगों को देना पड़ेगा इसके बाद हम मतलब मैं अपनी टीम को लगा के कम से कम फाइफ रोकिट तो मैं तुम लोगों को बनवा के दे दूँगा पांच दिनों के अंदर अंदर तो यार गाइस इस से पहले ना मतलब हम लोगों की जो इच्छा थे ना कि आज के आज ही हम लोगों को कोई रोकिट मिल जाए और हम लोग सीधा पहुंच जाएं उपर मून पे वैसे मून पे जाने पर भी इतना असान नहीं है क्योंकि वहाँ पर भी हम लोगों को कम से कम 15 से 20 दिन लग जाते हैं क्योंकि हम एक दो बार पहले भी गए थे बट इस बार तो हम लोगों को काफी आगे जाना है ना वो आग नहीं देता हमें रोकेट तो हमारे पास क्या उप्शन था आप लोग बताओ इसलिए डेड लोड की बडिया बात यह है कि यह अपने दोस्त बना के रखता है और सोचने वाली बात यह है कि डेड लोड पता नहीं इस बंदे को कब से जानता है एक मिनिट भाई यह क्या ची सामने की साइट जा रहे हैं तो मुझे भी उनको फॉलो करते हुए आगे जाना पड़ेगा पापरे कहीं ऐसा तो नहीं कि जीरो ब्राइन को उन लोगों ने वहां पे चुपा रखा हो मतलब इसी घर के अंदर हीरो ब्राइन हीरो ब्राइन तोड़ा संभल के यार यहां पे कुछ भी हो सकता है और उबर से हम लोग बिल्कुल न्यू है यहां पे उट्टिरी यह क्या था भाई हीरो प्राइन मुझे तो ऐसा लगता है कि इस घर के अंदर कोई ना कोई तो है क्योंकि इस घर की लोकेशन को अगर देखा जाए और अच्छे से हम लोग सोचें तो ऐस ना फील होता है कि यहार यह जो लोकेशन है ना जंगल के बीचो बीच है और यहां पे हर बंदा नहीं आ सकता भाई लाइटिंग पावर यूज मत करो हिरो ब्राइन यह तुम ने की है या फिर आसमा यह डेड़ लोड पीछे अटो यह तो होगा लाला है ओ माई गोड हिरो ब्राइन चुप जाओ यार यह होगा लाला है या फिर उसके देखने वाला कोई और बंदा है कितनी धरावना है न साच में यार यह तो बिलकुल होगा लाला है बट सोचने वाली बात यह है कि यह दरिंदा यहां पर कर क्या रहा है कहीं ऐसा तो ओ अब मेरे माइंड में गेम आई डेड लोड कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी इसी नही जीरो ब्राइन को वहां से जल्दी से निकाला हो और किसी और जगा पे छुपा दिया हो और अभी तक इन लोगों ने zero brine को मतलब उपर moon पे ले के ना गए हो ये लोग अभी तक और अभी जाने का सोच रहे हो hero brine क्या पता हम लोगों को zero brine यही पे मिल जाए और ऐसा भी हो सकता है guys इसके जिस rocket पे ये लोग Zero Brine को उपर moon पे लेके जाएंगे उस rocket को मतलब वो rocket हमें मिल जाए और उस rocket पे हम बैठके उपर moon पे चले जाएं उस दरिंदे Entity Six Zero Six का मुकाबला करने के लिए बट अभी तो ये होगा लगा इस घर के अंदर चला गया और दूसरी तरफ Hero Brine भी उसकी च्छत के उपर बैठा है भाई अगर एकदम से वो बाहर भी निकला तो उसने हम लोगों को देख लिया तो क्या होगा यहाँ पे Hero Brine संभल के यार Dead Lord इसको समझाओ कहीं ऐसा नहों कि एकदम से वो यहाँ से बाहर निकले मेरे पास Entity 303 वाला फेक आर्मर है ना अगर वो यहाँ पे आया तो मैं भी गाईस आर्मर पहन लूँगा अब पतानी Hero Brine और Dead Lord इहाँ पे क्या प्लैनिंग करेंगे यह तो बड़िया बात हुई कि होगा लाला हम लोगों को यहाँ पे मिल गया Hero Brine क्या करने वाले हो तुम तो यह गाईस ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ खतरनाक होने वाला है क्योंकि Hero Brine और Dead Lord इहाँ पे पूरी प्लैनिंग कर लिया है हम लोग होगा लाला के उपर दावा बोलने वाले हैं और हमारी प्लैनिंग यह है कि हमें कैसे भी करके इस दरिंदे होगा लाला को जिन्दा पकलना है और इसलिए मैंने फेक Entity 303 वाला आर्मर भी यहाँ पे पहन लिया है आप लोग जानते हैं कि इस आर्मर को पहनने के बाद मेरे अंदर कितनी ज़्यादा शक्तिया आ जाती है और यह भला हो God of Entity का जिसने मुझे यह दिया था देखो यार अगर हम लोग कैसे भी करके एक बार होगा लाला को जिन्दा पकल लेते हैं आप लोग अंदाजा नहीं लगा सकते के गेम कितनी ज़्यादा हम लोगों के हाथ में होगी और हीरू ब्राइन ने यहाँ पे एक रेड टॉर्च भी अपने हाथ में ले लिया पता नहीं कैसे उसको काबू करेगा बठ हमें रॉकेट मिल जाएंगे जिस रॉकेट पे वो लोग जीरू ब्राइन को लेके उपर मून पे जाने वाले हैं लगता है होगा लाला तो गया